तब महाराज जनक ने विश्वामित्र से अनुरोध किया कि ये महाराज दशरथ को राम और सीता के विवाह में शामिल होने का निमंत्रण पहुँचाने के लिए दूत भेजें। दूतों को अयोध्या पहुँचने में तीन दिन लगे और जब दूतों ने राम द्वारा वीरतापूर्वक सीता से विवाह करने की शर्त पूरा करने की बात महाराज दशरथ को बताई तो वे सीता से तो वे खुशी से फूल उठे। वशिष्ठ और वामदेव से परामर्श करने के बाद महाराज अगले दिन भोर में ही मिथिला की ओर चल पड़े। सबसे आगे महाराज दशरथ के पुरोहित थे और महाराज के साथ अपार संपदा और विशाल सेना थी। चार दिन तक यात्रा करने के बाद महाराज महाराज दशरथ का दिल मिथिला के सीमांत क्षेत्र में पहुँचा। महाराज जनक अत्यंत प्रसन्नता के साथ अपने अतिथियों का राजसी स्वागत सत्कार करने के लिए नगर के बाहर आए। महाराज दशरथ द्वारा अपने पुत्रों के साथ परामर्श करने के बाद यह निश्चित किया गया कि विवाह संस्कार ठीक अगले दिन एक शुभ मुहूर्त में किया जाएगा। अगली सुबह सभी लोगों के आ जाने पर महाराज दशरथ ने जनक से अनुरोध किया कि वह वशिष्ठ मुनि से उनके राजवंश का इतिहास सुने। इस गाथा के समाप्त हो जाने पर विश्वामित्र ने महाराज जनक से औपचारिक तौर पर यह अनुरोध किया कि वह अपनी दो पुत्रियों, सीता और उर्मिला का विवाह राम और लक्ष्मण के साथ करने की अनुमति दे। इसके उत्तर में राजा जनक ने पहले अपने राजवंश का इतिहास बताया और फिर अपनी दोनों पुत्रियों का विवाह दशरथ के पुत्रों के करने से करने की पूर्ण सहमति दी। कुछ आरंभिक कर्मकांड हो जाने पर विश्वामित्र और वशिष्ठ ने अनुरोध किया कि जनक के छोटे भाई कुशध्वज की दो पुत्रियों का विवाह भरत और शत्रुघ्न के साथ कर दिया जाए। राजा जनक खुशी खुशी तैयार हो गए और विवाह की तिथि तीन दिन बाद की निश्चित की गई, क्योंकि तीन दिन बाद एक अत्यंत शुभ मुहूर्त आने वाला था। नियत दिन विजया नामक शुभ घड़ी में वशिष्ठ मुनि महाराज जनक के पास जाकर उनसे बोले, कौशल नरेश अपने चारों पुत्रों के साथ बाहर खड़े उनकी प्रतीक्षा कर रहे हैं, जो उन्हें अपनी पुत्रियों देंगे। आइए और अधिक विलंब किए विलंब किए बिना शुभ विवाह समारोह आरंभ किया जाए। राजा जनक ने महाराज दशरथ को सुनाते हुए उत्तर दिया, राज अतिथियों को स्वयं अपने महल में प्रवेश करने के लिए भला किसकी अनुमति चाहिए? मेरे विचार से यह राज्य कौशल नरेश का ही है। चारों राजकुमारों से आने को कहें ताकि विवाह समारोह तत्काल आरंभ हो। महाराज दशरथ अपने चारों पुत्रों को यज्ञ क्षेत्र में लेकर आए, जबकि वशिष्ठ मुनि ने चंदन के लेप और फूलों से गमलों में रखे पौधों, धूप के पात्रों, अन्न और हल्दी के पात्रों और अन्य शुभ सामग्रियों से यज्ञ वेदी तैयार की। सब तैयारियाँ हो जाने पर वशिष्ठ मुनि ने आहुति की अग्नि प्रज्वलित की और आहुतियाँ चढ़ाने लगे और ब्राह्मणों ने वैदिक मंत्रोच्चारण मंत्रोच्चारण करना आरंभ किया। इसके बाद महाराज जनक सीता को यज्ञ क्षेत्र में लेकर आए और उन्हें राम के बगल में बिठा दिया। भावुक होकर कांपती आवाज़ में राजा जनक बोले, हे उदार हृदय राजकुमार, यह मेरी पुत्री सीता है। कृपया कर इनका हाथ अपने हाथ में ले लो और इन्हें अपनी जीवन संगिनी के रूप में स्वीकार करें। यह समस्त सद्गुणों का भंडार है और यह आपके प्रति सदैव उसी प्रकार निष्ठावान रहेगी जैसे कि आपकी छाया आपके साथ रहती है। स्वर्ग से होती पुष्पवृष्टि और आकाश में गुंजयमान होते दिव्यत संगीत के साथ राजा जनक ने सौभाग्य की देवी सीता का हाथ परमेश्वर राम के हाथ में रख दिया। जैसे ही राजा जनक ने उर्मिला का हाथ लक्ष्मण के हाथ में रखा, स्वर्ग में गंधर्वों ने गाना आरंभ कर दिया, जबकि अप्सराएँ आनंदमग्न होकर नृत्य करने लगी। इसके बाद राजा जनक ने मांडवी का हाथ भरत के हाथ में और अंततः श्रुत कीर्ति का हाथ शत्रुघ्न के हाथ में दिया। फिर चारों भाइयों ने अपनी अपनी पत्नियों का हाथ पकड़े हुए यज्ञ की अग्नि की तीन बार परिक्रमा की। इसके बाद उन्होंने राजा जनक और ऋषियों की परिक्रमा की। सीता को अपनी पत्नी के रूप में प्राप्त करके राम को अत्यंत संतुष्टि का अनुभव हुआ। वह समस्त सौंदर्य और सद्गुणों का मूर्त रूप थी। अपने प्रियतम और अपने हृदय के स्वामी के रूप में अच्छाई, वीरता, बुद्धिमान और पौरुष सौंदर्य के मूर्तमान रूप श्री राम को प्राप्त करके सीता को भी अकथनीय प्रसन्नता महसूस हुई। एक दूसरे को अपना हृदय सौंपकर सीता और राम ने श्रीमुख की कांति उसी प्रकार चमक उठी, जैसे कि अपनी प्रियतमा लक्ष्मी सानिध्य में भगवान विष्णु का मुख कमल खिल उठता है। विवाह उत्सव के संपन्न हो जाने पर विवाह में उपस्थित सभी लोग रात्रि विश्राम के लिए चले गए। अगली सुबह विश्वामित्र ऋषि हिमालय को प्रस्थान कर गए। थोड़ी देर बाद महाराज दशरथ अपने चारों पुत्रों और पुत्रवधुओं के साथ अयोध्या को चल पड़े और उनके साथ राजा जनक से भारी मात्रा में मिला दहेज भी था। प्रस्थान करते समय महाराज दशरथ को एक अशुभ संकेत दिया। उनके सिरों के ऊपर विप्स पक्षी तेज स्वरों में चित्कार रहे थे। फिर उन्होंने हिरण को अपने पथ पर बाएँ से दाएँ जाते हुए देखा, जो एक शुभ शगुन था। भयभीत होकर राजा ने वशिष्ठ मुनि से इसकी चर्चा की। तो वशिष्ठ मुनि ने अशुभ संकेत का अर्थ किसी संकट का संकेत बताया और कहा कि शुभ शगुन से यह आश्वासन मिलता है कि भयभीत होने की कोई आवश्यकता नहीं है। वे दोनों अभी इसी प्रकार से बातें ही कर रहे थे कि भयंकर आंधी चलने लगी और धरती डोलने लगी, जिससे अनेक वृक्ष उखड़कर ज़मीन पर गिर गए। चारों दिशाओं से धूल के बवंडर उठने लगे और इतना अंधकार छा गया कि सभी लोग हक्के बक्के रह गए और बहुत व्याकुल हो उठे। महाराज दशरथ, उनके चारों पुत्र वशिष्ठ और अन्य ऋषि ही मात्र ऐसे थे जो अब भी शांत थे। अचानक क्रोध से आग बबूला हो रहे परशुराम वहाँ पहुँचे, पहुँच गए। उनके बाल बिखरे हुए थे और वह अपने दाहिने कंधे पर एक फरसा रखे हुए थे, जबकि उनके बाएँ हाथ में एक धनुष और दाहिने हाथ में एक शक्तिशाली बाण था। परशुराम को इस भाव मुद्रा में देखकर ऋषियों को अत्यंत आश्चर्य हुआ, क्योंकि क्षत्रियों का 21 बार संहार करने के बाद परशुराम ने अपने क्रोध का त्याग करने पर और तप में निरंतर लीन रहने की प्रतिज्ञा ली थी। ऋषि मुनि अब भी आश्चर्यचकित होकर यह विचार ही कर रहे थे कि आखिर परशुराम इतने क्रोधित क्यों हैं कि तभी जमदग्नि ऋषि ने के पुत्र परशुराम ने भगवान राम से कहा, शिव जी का धनुष तोड़कर तुमने निश्चित ही अत्यंत पराक्रम का कार्य किया है, परंतु मेरे हाथ में उससे भी महान धनुष है जो भगवान विष्णु का है। यदि तुम स्वयं को अत्यंत पराक्रमी समझते हो तो यह धनुष लो और इस पर प्रत्यंचा चढ़ाओ। अगर तुम इस धनुष पर बाण रखकर उसे पूरी तरह खींच सके, तभी मैं तुम्हें युद्ध के लिए ललकारने योग्य समझूँगा। महाराज दशरथ ने यह चुनौती सुनी तो उनके हृदय में अपने प्रिय पुत्र को गंवा देने का भय समा गया। वह प्रशंसापूर्ण स्वर में याचना करते हुए बोले, हे ऋषि श्रेष्ठ, दया करें, अपने क्रोध का त्याग करें। मेरी विनती है कि आप युद्ध का त्याग करने की अपनी इस प्रतिज्ञा की याद करें, जो आपने कश्यप को समस्त पृथ्वी सौंपने के बाद ली थी। परशुराम ने राजा को अनसुना करते हुए राम से बात करना जारी रखा। त्रिपुरासुर का वध करने के लिए निर्मित भगवान शिव ने धनुष और भगवान विष्णु के धनुष को विश्वकर्मा ने बनाया था। एक बार देवताओं के कहने पर ब्रह्मा जी ने भगवान शिव और भगवान विष्णु के बीच कुछ मतभेद पैदा कर दिया। इस पर उन दोनों के बीच भयानक द्वंद्व ठन गया, परंतु भगवान शिव ने शिव के धनुष की प्रत्यंचा काट देने के कारण भगवान विष्णु विजयी हुए। कुपित होकर भगवान शिव ने अपना धनुष देवव्रत को दे दिया, जबकि भगवान विष्णु ने अपना धनुष जमदग्नि ऋषि के पिता महान ऋषि ऋचीक को दे दिया। मैं महेंद्र पर्वत जाकर अखंड तप में लीन हो गया था, परंतु जब मुझे यह समाचार मिला कि तुमने भगवान शिव का धनुष तोड़ दिया है तो मैं यहाँ आने और तुम्हें ललकारने को बाध्य हो गया। अब यदि तुम स्वयं को समर्थ्य समझते हो तो यह धनुष लो और सिद्ध करो कि तुम मुझसे युद्ध करने योग्य हो। बिना कोई उत्तर दिए राम ने परशुराम के हाथों से धनुष बाण और साथ ही कठोर तप द्वारा उनकी समस्त अर्जित शक्तियों को छीनते हुए उनकी चुनौती स्वीकार कर ली। जमदग्नि ऋषि के पुत्र घोर आश्चर्य से देख ही रहे थे कि तब तक राम मुस्कुराते हुए धनुष में प्रत्यंचा चढ़ाकर बाण को उसकी पूरी लंबाई तक पीछे खींच लिया। इसके बाद राम ने घोषणा करके कहा, आप एक ब्राह्मण हैं और आपका संबंध ऋषि विश्वामित्र से है, इसलिए मैं आपका वध नहीं करूँगा, परंतु मैं इस बाण को व्यर्थ नहीं जाने दे सकता। इसलिए आपकी चुनौती का उचित उत्तर देते हुए अब मैं इस बाण को प्रयोग कठोर तप के परिणाम स्वरूप आपके द्वारा अर्जित स्वर्ग की प्राप्ति के पुण्य को नष्ट करने में करूँगा। सभी देवगण और दिव्य ऋषि आकाश में एकत्रित हो गए थे। परशुराम निशक्त हो चुके थे और अब वह चकित नेत्रों से भगवान को देखने के अतिरिक्त और कुछ भी कर पाने में असमर्थ थे। अंततः जब राम ने बिना हिले बाण को अपने कान तक खींचा तो परशुराम।
पराजित स्वर में धीरे धीरे बोले, जब मैंने कश्यप को पृथ्वी दी तो उन्होंने मुझे आदेश दिया था कि अब मैं पृथ्वी पर न रहूँ और इसी कारण से मुझे रात होने से पहले यहाँ से अवश्य ही जाना होगा। स्वर्ग जाने का पुण्य मैं गवा चुका हूँ। अंततः मेरी आपसे प्रार्थना है कि आप मुझे महेंद्र पर्वत वापस लौटने की अनुमति दें, ताकि मैं पुनः तपस्या में लीन हो सकूँ। हे राम, मैं यह जान चुका हूँ कि आप स्वयं भगवान विष्णु हैं और इसीलिए आपसे पराजित होने पर मुझे कोई लज्जा नहीं है। राम ने बिना कुछ कहे परशुराम का अनुरोध स्वीकार कर लिया और वह पराक्रमी बाण चला दिया। परशुराम महेंद्र पर्वत की ओर प्रस्थान कर गए। तत्काल ही अंधकार छट गया। आकाश में खड़े देवगणों ने प्रभु राम की जय जयकार की और उन सुगंधित पुष्पों की बारिश की। राम ने भगवान विष्णु का धनुष वरुण कर को दिया, वरुण को दिया और फिर उनका दल अयोध्या की ओर आगे चल पड़ा। घर लौटने के पश्चात राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न अपनी अपनी पत्नियों के साथ प्रसन्नता पूर्वक रहने लगे। एक बार राजा युधाजित अयोध्या में भेंट करने आए। वह केकई के भाई और भरत के मामा थे। उन्होंने अपने भांजे भरत को शत्रुघ्न के साथ कुछ दिनों के लिए अपने राज्य में आकर रहने के लिए आमंत्रित किया। भरत और शत्रुघ्न के चले जाने के बाद राम अपने पिता तीनों माताओं की पहले से भी अधिक जत्न के साथ देखभाल करने लगे। राम ने राजकीय प्रशासन के अपने कर्तव्यों का इतनी ईमानदारी और बुद्धिमानी के साथ निर्वाह किया कि वह समस्त प्रजा की आँखों के तारे बन गए। सीता और राम एक दूसरे के प्रति नैसर्गिक अनुराग दिन प्रतिदिन अधिकाधिक बढ़ता गया। एक दूसरे की सुंदरता और सद्गुणों के कारण धीरे धीरे वे पूर्णतः एक दूसरे को समर्पित हो गए। सौभाग्य की देवी लक्ष्मी का अवतार होने के कारण सीता अत्यधिक सुंदर थी। वह राम के मन की गूढ़ से गूढ़ बात को बिना कहे ही पूरी तरह समझ लेती थी। अपने स्वामी को सदैव प्रसन्न रखने और अपनी स्त्री सुलभ सौम्यता व सतीत्व को आदर्श रूप में बनाए रखने को संकल्पबद्ध सीता ने शीघ्र ही प्रभु राम का हृदय पूरी तरह से जीत लिया। भरत और शत्रुघ्न कुछ समय तक अपने मामा युधाजित के साथ रहे, जिन्होंने उनका बहुत अच्छा स्वागत सत्कार किया। अयोध्या में राम महाराज दशरथ के सबसे लाडले बेटे बन गए थे और सारी प्रजा उनसे प्यार करती थी। राम ही भगवान विष्णु थे, जिन्होंने दुष्ट रावण का वध करने के उद्देश्य से मानव समाज में अवतार लिया था।
पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान होने के कारण भगवान राम ने सर्वगुण संपन्न पुरुष के रूप में स्वयं को प्रदर्शित किया। राम को देखने वाले व्यक्ति के नेत्र उनके सुंदर रूप को देखकर पूरी तरह तृप्त हो जाते थे। राम ने सबसे साहसी और सूरवीर क्षत्रिय की भूमिका निभाई, परंतु इसके बावजूद वह संयमित, संतुष्ट, द्वेष रहित थे और उनकी वाणी का कार्यों में विनम्रता थी। दूसरों द्वारा आलोचना किए जाने पर वह नाराज़ नहीं होते थे और रत्ती भर भी करुणा व दया देखकर भी प्रसन्न हो जाते थे। वह क्षमाशील थे और अपने कार्यों व स्थिति के बारे में अत्यंत विनम्र थे। राम उन्हीं लोगों के साथ रहते थे जो पूर्णता, पुण्य आत्मा और ज्ञानी होते थे और अतिथियों का आदर सत्कार करने में सबसे आगे रहते थे। राम दृढ़तापूर्वक सत्य का साथ देते थे, ब्राह्मणों का सम्मान करते थे, प्रजा से प्रेम करते थे और इसीलिए प्रजा भी उनसे अत्यधिक स्नेह करती थी। राम सदैव धार्मिक नियमों व सिद्धांतों के अनुसार ही आचरण करते थे और वह समस्त शास्त्रों के प्रकांड विद्वान थे। उनमें युवा सुलभ उत्साह था और साथ ही वह किसी व्यक्ति के चरित्र को पहचानने में समक्ष थे। गलत आचरण करने वालों को दंडित करने और गुणी व्यक्तियों को पुरस्कृत करने में वह विवेकवान थे। घुड़सवारी और धनुर्विद्या में राम अत्यंत निपुण और सर्वश्रेष्ठ थे। साथ ही रथ युद्ध में वह सर्वोत्कृष्ट थे। सच कहें तो राम तीनों लोकों के स्वामी, शाश्वत समय के नियंता नियता थे और इस प्रकार सर्वश्रेष्ठ देवताओं और असुरों तक के लिए अपराज्य थे। महाराज दशरथ ने बहुत लंबे समय तक शासन किया, परंतु अंततः वह बूढ़े और कमज़ोर हो गए। साथ ही उनके मन में राजकाज के दायित्व से संन्यास लेने और अपनी मरणशील देह का त्याग करने के बाद उच्च आध्यात्मिक स्थान प्राप्त करने की तैयारी करने की इच्छा तीव्र से तीव्रतर होती गई। महाराज दशरथ को नाना प्रकार के अशुभ संकेत भी दिखने लगे, जिनसे भयभीत होकर उनके मन में राम को शीघ्रता शीघ्र अपने उत्तराधिकारी के तौर पर नियुक्त करने की इच्छा भी बलवती हो गई। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए महाराज दशरथ ने अपने मंत्रियों, वशिष्ठ नागरिकों और अधीनस्थ राजाओं की एक बैठक बुलवाई, परंतु उन्हें समय हाथ से निकलता हुआ जान पड़ रहा था, इसलिए उन्होंने राजा जनक या केकई को आमंत्रित नहीं किया, जिसका एक कारण उनका यह विश्वास भी था कि वे उनके निर्णय से अवश्य सहमत होंगे। इसीलिए जब सभी लोग एकत्रित हो गए तो महाराज दशरथ ने यह घोषणा की, मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ, अतः मैं अब राज्य के शासन का कार्यभार अपने ज्येष्ठ पुत्र राम को सौंपना चाहता हूँ। अब सत्ताईस वर्ष के हो गए। इस समय चैत्र का पवित्र माह चल रहा है और कल पुष्य की शुभ घड़ी आएगी। इसलिए आपकी अनुमति लेकर मैं राम को अपने उत्तराधिकारी के रूप में सिंहासन रूढ़ करने से संबंधित अनुष्ठान कल ही आरंभ करना चाहता हूँ। सभी लोग महाराज के इस प्रस्ताव से अत्यंत हर्षित थे और उन्होंने राम के अतुलनीय गुणों का जयघोष किया। महाराज दशरथ बहुत खुश थे। उन्होंने चैन की सांस ली और सभा समाप्त हो जाने के बाद उन्होंने वशिष्ठ मुनि से अनुरोध किया कि वे तत्काल तैयारियाँ आरंभ कर दें। यह सुनकर वशिष्ठ ने प्रधानमंत्री सुमंत्र और अन्य लोगों को यह निर्देश दिए कि नगर को दुल्हन की तरह सजाया जाए और अन्य तैयारियाँ आरंभ की जाएँ ताकि सिंहासन रोहण संबंधी अनुष्ठान अगली सुबह से शुरू किया जाए। इसके बाद महाराज दशरथ ने सुमंत्र के से राम को बुलाकर लाने को कहा। महाराज का संदेश मिलते ही कौशल्या पुत्र अपने पिता से मिलने दौड़ पड़े। राजसभा में प्रवेश करके राम दोनों हाथ जोड़कर अपने पिता के पास पहुँचे और उनके चरणों में दंडवत प्रणाम किया। महाराज दशरथ ने अपने पुत्र को ज़मीन से उठाया। राम को स्नेहपूर्वक गले से लगाने के बाद महाराज बोले, प्रिय राम, मैं अब बूढ़ा और कमज़ोर हो गया हूँ, इसीलिए मेरा विचार है कि अब मुझे राजकाज से संन्यास ले लेना चाहिए। मैंने सभी प्रकार के राजसी ऐशो आराम का भरपूर आनंद उठाया है। मैंने अनगिनत यज्ञ कराए हैं और ब्राह्मणों का अपार दान दक्षिणा दी है। प्रिय राम, तुम मेरे ज्येष्ठ और सबसे प्रिय पुत्र हो और सभी मंत्रीगण और प्रजाजन तुम्हें बहुत स्नेह करते हैं। इसलिए मैंने निर्णय किया है कि कल तुम मेरे उत्तराधिकारी के रूप में कौशल नरेश का पदभार ग्रहण करोगे। राम के कुछ मित्रों ने यह समाचार सुना तो वे माता कौशल्या तक सबसे पहले यह शुभ समाचार पहुँचाने के लिए दौड़ पड़े। कौशल्या को जब यह पता चला कि उनके पुत्र का राज्याभिषेक होने वाला है तो वह खुशी से भर उठी। परंपरा के अनुसार उन्होंने यह शुभ समाचार लाने वाले को सोना, रत्न और मणिक व गाय देकर पुरस्कृत किया। यह समाचार इतनी शीघ्रता से चारों ओर फैला कि जब राम राजसभा से अपने महल को लौट रहे थे, तब रास्ते में उन्हें बधाई देने के लिए लोग उमड़ पड़े। महाराज दशरथ अपने शयन कक्ष में विश्राम करने चल पड़े, परंतु उनकी आँख लगी ही थी कि उन्हें बार बार दिखने वाला अपशकुनकारी सपना फिर से दिखाई दिया। वह घबराकर उठ बैठे और उन्होंने राम को बुला, बुलवाने के लिए सुमंत्र को भेजा, क्योंकि उन्हें संदेह था कि अगले दिन होने वाले राम के राज्याभिषेक में कुछ रुकावट पड़ सकती है। पिता द्वारा फिर से बुलाए जाने पर समाचार मिलते ही राम को कुछ आशंका हुई और वह भागे भागे उनके पास जा पहुँचे। पिता के कक्ष में पहुँचते ही राम ने उन्हें साष्टांग प्रणाम किया। महाराज दशरथ ने उन्हें उठाकर गर्व मिश्रित स्नेह के साथ उन्हें गले से लगाया और बोले, मेरे प्रिय, परम प्रिय राम, तुम्हारे राज्य से राज्याभिषेक को छोड़कर मेरे जीवन भर की समस्त कामनाएँ पूरी हो गई हैं। सूर्य, मंगल और राहु के प्रभाव से ज्योतिष गणना के अनुसार दुर्भाग्यवश यह मेरे लिए बहुत अशुभ समय है। मुझे कुछ अमंगलकारी स्वप्न दिख रहे हैं, जिनके कारण मेरी यह धारणा पुष्ट हुई है कि मेरे साथ कोई अत्यंत अशुभ व अमंगलकारी घटना घटने वाली है। इसी कारण से मैं राजकाज संबंधी मामलों को अतिशीघ्र पूरा करके तत्काल ही राज्याभिषेक अनुष्ठान आरंभ कर देना चाहता हूँ और इसके लिए मैं तुम्हें, तुम्हारे भाइयों भरत और शत्रुघ्न के आने तक भी नहीं रुकना चाहता। शुद्धिकरण के लिए तुम्हें और सीता को आज राज निहार रहा, निराहार रहना होगा, क्योंकि तभी कल उषा वेला में तुम लोग इसके लिए तैयार रह पाओगे। महाराज दशरथ को अपने विवाह के समय राजा केकई को दिया हुआ एक वचन निरंतर कष्ट पहुँचा रहा था कि उनके राजकाज से संन्यास लेने के उपरांत केकई का पुत्र राज सिंहासन का उत्तराधिकारी होगा। दशरथ यह जानते थे कि भरत राम के प्रति अत्यंत निष्ठावान है, परंतु उनके मन में यह विचार उठा कि पुरुषों का चित्त बहुत चंचल और असंयमित होता है और विशेषकर जब सत्ता और प्रतिष्ठा के प्रलोभन सामने आते हैं तो किसी का भी मन डोलते देर नहीं लगती। इसी कारण से महाराज दशरथ भरत के वापस आने से पहले ही राम का राज्याभिषेक कर देने के लिए इतने उतावले थे।
पिता से अनुमति लेकर राम अपने महल वापस लौट आए ताकि वह सीता को अपने पिता की इच्छा के बारे में बता सकें। सीता को अपने महल में नहीं पाकर राम अपनी माता के महल में गए। कौशल्या के कक्ष में प्रवेश करने पर राम ने माता कौशल्या को कुल के इष्टदेव भगवान नारायण की श्री मूर्ति के सामने दोनों हाथ जोड़कर और सांस थामकर अपने कुशल मंगल के लिए प्रार्थना करते हुए देखा। सुमित्रा, सीता और लक्ष्मण उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे। जब कौशल्या राम का स्वागत करने के लिए खड़ी हुई तो राम बोले, प्यारी माँ, पिताजी अगले कौशल नरेश के रूप में मेरा राज्याभिषेक करना चाहते हैं। वह कल उषा वेला में ही अनुष्ठान आरंभ कर दिए जाने के लिए बहुत उत्सुक हैं, इसलिए उन्होंने मुझे और सीता को आज रात निराहार रहने को कहा है। आँखों में प्रसन्नता के अश्रु लिए हुए कौशल्या बोली, यह मेरा परम सौभाग्य है कि भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए मैंने जो तप किया वह व्यर्थ नहीं गया। प्रिय पुत्र, मेरी यही मनोकामना है कि तुम दीर्घायु हो और सदा प्रसन्न रहो। राम मुस्कुराते हुए लक्ष्मण की ओर मुड़े और उनसे बोले, प्रिय लक्ष्मण, राज्य के शासन का उत्तर उत्तरदायित्व निभाने में तुम्हें अवश्य ही मेरी सहायता करनी होगी, क्योंकि तुम मेरी आत्मा का ही एक अंश हो। राजसी ठाट बाट तो एक तरफ़ रहा, तुम्हारे बिना मैं संन्यास जीवन में भी प्रसन्न रहने की कल्पना तक नहीं कर सकता। इसके बाद सीता के साथ राम अपने महल महल को लौट आ गए। वह अत्यधिक प्रसन्न थे। महाराज दशरथ राज्याभिषेक के कुशल मंगल पूर्व पूर्ण हो जाने की चाह में इतने व्यग्र थे कि उन्होंने राम के कुशल क्षेम का पता लगाने के लिए वशिष्ठ मुनि को भेजा। राम को जब वशिष्ठ के आने की सूचना मिली तो वह दौड़कर अपने महल से बाहर आए और रथ से नीचे उतरने में सहायता करने के लिए उन्होंने वशिष्ठ ऋषि का हाथ पकड़ा। कुल पुरोहित होने के कारण वशिष्ठ ने राम को कुछ सुझाव दिए और शीघ्र ही वहाँ से चले गए। महाराज दशरथ के महल की ओर जाते हुए वशिष्ठ मुनि यह देखकर मंत्रमुग्ध रह गए कि समस्त समस्त प्रजाजन अगले दिन के अनुष्ठान समारोह की प्रतीक्षा में दुल्हन सी सजी सड़कों पर एकत्रित हो गए थे। मार्गों में इत्र मिश्रित जल से धोकर उन पर फूल बिछा दिए गए थे। प्रत्येक घर में और दुकानों में जगमग करते हुए रंगीन दीपक जल रहे थे, जिनके प्रकाश ने रात को दिन जैसा उजाला बना दिया था। शोरगुल करते लोगों की भीड़ समुद्र की लहरों की तरह जान पड़ रही थी और अनगिनत हाथी घोड़े व ऊँट इस विशाल जन समुद्र में तैरते जलीय जीव की प्रतीत हो रहे थे। भगवान राम।
भगवान नारायण की आराधना करने के लिए सीता और राम एक साथ बैठे और पूजा अर्चना संपन्न कर लेने के बाद वे कुश से बनी चटाइयों पर रात्रि विश्राम के लिए लेट गए। राम सूर्योदय से तीन घंटे पहले ही जग गए और उन्होंने भगवान विष्णु की पूजा की और गायत्री मंत्र का जाप किया। जिस समय वह पूजा अर्चना कर रहे थे, उस समय पूरे गाँव में, पूरे नगर में राज्याभिषेक की पूर्व कल्पना में रोमांच से चहल पहल मची हुई थी।